शुरुआत कहाँ से हुई, एक बार आपको केस रिकॉल करता हूँ कि ऑनलाइन सट्टा ऐप की शुरुआत कहाँ से हुई, सौरभ चंद्राकर कौन है, रवि उप्पल कौन है, ये दोनों कैसे मिलते हैं, शुभम सोनी कैसे मिलता है, ये सब कुछ आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश करता हूँ। हालांकि और CBI अब CGPSC घोटाले की जांच तो कर ही रही है, बिरनपुर कांड की जांच तो कर ही रही है, और अब जो है ऑनलाइन सट्टा ऐप महादेव बुक की भी जांच, यानी कि एक पूरा केस जो है CBI को हैंडओवर हो चुका है। बड़े होटल, खेत, खाली मकान, तालाब के मेड़, फार्म हाउस, ये सब जो है सौरभ चंद्राकर का जुए का अड्डा हुआ करता था। जब सौरभ चंद्राकर जुआ हार जाता था तब मदद के लिए उनके करीबी ही आते थे। ऐसा बताते हैं लोग कि उसकी कहानी के बारे में बताते हैं कि सौरभ चंद्राकर ने जब ऐप की शुरुआत की थी तो खुद ही इस ऐप में पैसा लगाया, देखा कि ये ऐप कैसे मॉड्यूल होता है, कैसे चलता है, और पचास हज़ार रुपये के आसपास वो जीत गया, ऐसा लोग बताते हैं। उसके बाद राज गुप्ता का जो नाम मैं बार बार जिक्र करता हूँ अपनी कहानियों में, अपनी स्टोरीज़ में, राज गुप्ता सेक्टर सिक्स का रहने वाला है, गुब्बारा बेचने गुब्बारा बेचने काम करता था। तो राज गुप्ता का भी बड़ा इसमें इन्वॉल्वमेंट रहा है। राज गुप्ता वही शख्स है जो आईडी बांटने के लिए लोगों को काम देता था। नमस्कार, जय जोहार, जय chhattisgarh. मैं Yashwant Sahu और आप देखना शुरू कर चुके हैं bhilai TIMES, और आप bhilai TIMES में लगातार ऑनलाइन सट्टा ऐप महादेव बुक की खबरें देख रहे होंगे, चाहे वो खबरें ऑनलाइन सट्टा ऐप के गुर्गों को पकड़ने की हो या फिर आईडी ध्वस्त करने की हो, पैनल चलाने वाले लड़कों को पकड़ने की हो या फिर रेड की कार्रवाई हो, तमाम चीज़ों पर हम लगातार खबरें दिखाते आ रहे हैं। आज जो खबर आपको बताने वाला हूँ ये बहुत बड़ी खबर है महादेव बुक को लेकर, और आपको ये भी मालूम होगा कि सबसे पहले महादेव बुक मामले में फरवरी 2022 में जामुल थाने में और मोहन नगर थाने में durg जिले में पुलिस ने एफआईआर दर्ज किया था ऑनलाइन सट्टा ऐप को लेके। तब लोगों को मालूम चला था भैया कि कोई कोई सट्टा ऐप चल रहा है जिसमें लाखों करोड़ों रुपए का ट्रांजैक्शन हो रहा है, युवा दाव लगा रहे हैं और पैसे हार रहे हैं। ipsabhishekpallava जो उस समय durg जिले के एसपी हुआ करते थे, उन्होंने इस पूरे रैकेट को खुलासा किया था, रैकेट का खुलासा किया था और रैकेट को एक्सपोज करते हुए उन्हें सबसे ज़्यादा कार्रवाई देश भर में की थी। और उसी समय ये स्पष्ट हो गया था कि मामला बहुत बड़ा है, इतना बड़ा मामला है कि ईडी को इन्वॉल्व होना पड़ा, क्योंकि ipsabhishekpallava ने पूरे महादेव बुक से रिलेटेड जितने भी एफआईआर थे, जितने भी इस कार्रवाई से रिलेटेड जो नाम सामने आए थे, जो भी दस्तावेज थे, वो सब दस्तावेज ईडी को सुपुर्द किया था। और उसके बाद ईडी इन्वॉल्व हुई और ईडी ने लगातार लगभग दो साल के आसपास इस पूरे मामले में उन्होंने कार्रवाई की है, डेढ़ साल के आसपास कार्रवाई की है। और इस बीच डेढ़ साल की कार्रवाई में कई बड़े-बड़े चौंकाने वाले खुलासे हुए और उसके बाद ईडी के बाद नंबर लगता है EOW और एसीबी का। EOW और एसीबी की टीम ने भी महादेव बुक मामले में बहुत सारी कार्रवाई की है, बहुत सारी रेड की कार्रवाई की है। ipsअमरेश मिश्रा जो EOW ACB के चीफ हैं, उन्होंने इस पूरे रैकेट को जो है भांडाफोड़ करते हुए बड़े-बड़े खुलासे किए। और अब बारी है CBI की। मैं जो पूरा जिक्र कर रहा था, पूरे सिलसिलेवार आपको शुरू से लेकर आखिर तक बता रहा था कि अब तक महादेव बुक को लेकर क्या कुछ हुआ है।
और अब इन्वॉल्व होने वाली है CBI और CBI की एंट्री आपको मालूम है chhattisgarh में साय सरकार बनने के बाद, यानी कि भाजपा की सरकार आने के बाद CBI को एंट्री दे दी गई थी। और CBI अब CGPSC घोटाले की जांच तो कर ही रही है, बिरनपुर कांड की जांच तो कर ही रही है, और अब जो है ऑनलाइन सट्टा ऐप महादेव बुक की भी जांच, यानी कि एक पूरा केस जो है CBI को हैंडओवर हो चुका है, हो चु होने वाला है, माफ़ कीजिएगा, हो चुका है नहीं, होने वाला है, क्योंकि डिप्टी सीएम और गृह मंत्री विजय शर्मा ने इस बारे में संकेत दिए हैं। सरकार चाहती है कि इस पूरे मामले की जांच जो है CBI करे और उसके बाद एक से बढ़कर एक और भी बड़े-बड़े खुलासे होने वाले बाकी हैं। आज डिप्टी सीएम विजय शर्मा ने क्या कुछ कहा है ये भी आपको आगे वीडियो में देखने को मिल सकता है, क्योंकि विष्णुदेव साय सरकार जो है CBI को पूरा केस सौंपने जा रही है और ईडी के मुताबिक प्रदेश के कई सीनियर नेता, अधिकारी और कारोबारियों के नाम दर्ज हैं और लगभग 16 महीने से ईडी जो है इस पूरे मामले की जांच कर रही थी, मनी लॉन्ड्रिंग केस की जांच चल रही थी और कांग्रेस सरकार के दौरान ईडी ने आरोप लगाया था कि सिंडिकेट को संरक्षण देने वाले उच्च पदस्थ राजनेता और नौकरशाह शामिल हैं और ईडी के अनुसार लगभग छः हज़ार करोड़ रुपए का आय का अनुमान की जा रही है और लगभग छः हज़ार करोड़, करोड़ का स्कैम है। डिप्टी सीएम विजय शर्मा के मुताबिक CBI को केस जो है केस हैंडओवर कर दिया जाएगा, यानी कि पूरे मामले को प्रकरण दे दिया जाएगा। और ईडी, EOW के अलावा महादेव ऐप केस में सेबी भी जांच कर रही है। ईडी की चार्जशीट में इस बात का खुलासा हुआ है कि महादेव सट्टा ऐप प्रमोटर सौरभ चंद्राकर, जो bhilai का रहने वाला था, रहने वाला है, माफ़ कीजिएगा, और अभी इन दिनों दुबई में है। इसके अलावा रवि उप्पल और शुभम सोनी ने सट्टेबाजी की जो काली कमाई थी सफ़ेद करने के लिए शेयर बाजार में लगभग एक हज़ार करोड़ रुपया इन्होंने इन्वॉल्व किया है, यानी कि लगाया है। आपको बता दें कि 2022 फरवरी में फरवरी 2022 में durg पुलिस ने पहली कार्रवाई की थी और उसके बाद रायपुर पुलिस इन्वॉल्व होकर इस पूरे मामले की कार्रवाई शुरू की थी। रायपुर पुलिस और durg पुलिस, ये दो जिले की पुलिस ऐसी है जिन्होंने सबसे ज़्यादा महादेव बुक को लेकर कार्रवाई की है, ताबड़तोड़ कार्रवाई की। और आपको ये भी मालूम होगा कि मोहन नगर और जामुल थाने में सट्टा खिलाने वालों के खिलाफ में कई मामले में दर्ज हुआ था। और शुरुआत कहाँ से हुई, एक बार आपको केस रिकॉल करता हूँ कि ऑनलाइन सट्टा ऐप की शुरुआत कहाँ से हुई, सौरभ चंद्राकर कौन है, रवि उप्पल कौन है, ये दोनों कैसे मिलते हैं, शुभम सोनी कैसे मिलता है, ये सब कुछ आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश करता हूँ। हालांकि इससे पहले भी मैंने बहुत सारे वीडियो महादेव बुक को लेकर बनाए, जिसमें सौरभ चंद्राकर की कहानी हमने दिखाई है, रवि उप्पल की कहानी दिखाई है, शुभम सोनी की कहानी दिखाई है, रवि राजगुप्ता की कहानी दिखाई है, नीतीश दीवान की कहानी दिखाई, ऐसे बहुत सारे नाम है बड़े बड़े जिनके बारे में आप चाहे तो bhilaitimes के Youtube चैनल पर महादेव सट्टा ऐप लिखेंगे और bhilaitimes की खबरें लिखेंगे तो शायद आपको देखने को मिल सकती है। आपको बता दें कैंप दो के रहने वाला सौरभ चंद्राकर पेशेवर जुआरी था किसी समय में और शुरू से ही उसका बिजनेस की ओर आकर्षण रहा है। और पहला बिजनेस, ऐसा बताते हैं लोग, चर्चा करते हैं कि पहला बिजनेस जो है एक जूस बनाने वाली फैक्ट्री से उसने शुरुआत की। 2019 तक वो काम वहाँ करता रहा और दुकान में ही जुआ खेलकर हारता रहा। ऐसे जो उसके दोस्त हैं बताते हैं, पुलिस वाले बताते हैं इस बात को लेके। और सौदागर जो है जूस पिलाते पिलाते वो वो है बड़ा सौदागर बन गया। और वहीं पर सौरभ की दोस्ती कई रसूखदार लोगों से होने लगी। सौरभ की दोस्ती रसूखदारों से हुई। उसके बाद उनके जो सौरभ चंद्राकर के पिता है रामेश्वर चंद्राकर, नगर निगम bhilai में स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत बाबू थे। उन्होंने तीन साल पहले ही वीआर लिया और फाइनल सेटलमेंट भी कराकर वो भी दुबई चले गए हैं। इसके अलावा रसूखदार और बड़े जुआरियों से सौरभ की दोस्ती हुई। इसमें प्रमुख नाम, जो नाम उस समय पुलिस के पास खुलासा हुआ था, सतनाम सिंह, भरत रमाणी, राज गुप्ता, नंदू रमाणी, रसागर सिंह, नीतीश दीवान, रवि उप्पल समेत कई लोग शामिल हैं। इसके अलावा उद्योगपतियों के अलावा ट्रांसपोर्टर, जनप्रतिनिधि और कई पार्षद हैं जिससे मुलाकात सौरभ चंद्राकर की होती रही। ये साल 2020 की बात है जब कोरोना काल आने वाला था। कोरोना काल में यह ऐप सबसे ज़्यादा फला फूला। इसके अलावा तीन पत्ती और कट खेलने के लिए सौरभ कई जगह पर जाने लगा। इसके साथ साथ बड़े होटल, खेत, खाली मकान, तालाब के मेड़, फार्म हाउस, ये सब जो है सौरभ चंद्राकर का जुए का अड्डा हुआ करता था। जब सौरभ चंद्राकर जुआ हार जाता था तब मदद के लिए उनके करीबी ही आते थे। उनके करीबी बताते कि एक दिन जूस फैक्ट्री में बैठे बैठे सौरभ चंद्राकर ने एक वेबसाइट देखी, एक सॉफ्टवेयर, चूँकि एक सॉफ्टवेयर देखा, उसके बाद उसके दिमाग में ख्याल आया कि जुआ खेलने का ऑनलाइन सट्टा क्यों यूज़ नहीं किया जाए, यानी कि जो ऑफलाइन मोड पे है उसको ऑनलाइन मोड पर क्यों ना किया जाए, जिसमें क्रिकेट, टेनिस, फुटबॉल, हॉकी, जितने भी खेल आप देखते हैं, जितने भी खेल जो विश्व प्रचलन में हैं, उन खेलों को शामिल किया जाए और वहाँ पर हार जीत का दाव लगाया जाए। वो घर में बैठे बैठे ही सौरभ चंद्राकर ने ऐसा बताते हैं कि कई कंपनियों के सहयोग से सौरभ चंद्राकर ने ऐप बनाया और इसके बाद पहले तो उस ऐप को सौरभ चंद्राकर ने खुद ही चलाया। ऐसा बताते हैं लोग कि उसकी कहानी के बारे में बताते हैं कि सौरभ चंद्राकर ने जब ऐप की शुरुआत की थी तो खुद ही इस ऐप में पैसा लगाया, देखा कि ये ऐप कैसे मॉड्यूल होता है, कैसे चलता है, और पचास हज़ार रुपये के आसपास वो जीत गया, ऐसा लोग बताते हैं। उसके बाद सौरभ चंद्राकर ने हाई जंप लिया और उस ऐप से सौरभ चंद्राकर को एक महीने से लाखों रुपए की आमदनी होने लगी। इस बीच उसने तय किया कि अकेला खेलता हूँ तो लाखों जीत जाऊँगा तो और लोग खेलेंगे तो सब क्या होगा इस ऐप के माध्यम से। इसके बाद वो आईडी बांटने का प्लान आया और आईडी बांटने के लिए उसने सबसे पहले आईडी बांटने का काम दिया। जिन लोगों के साथ वह जुआ खेलता था, देश के अलग अलग राज्यों में आईडी बांटने का जो है खेल शुरू हुआ। और bhilai के जो बेरोजगार लड़के थे, आकाशगंगा के रहने वाले, कैंप के रहने वाले, रिसाली के रहने वाले, खुर्सीपार के रहने वाले, टाउनशिप के रहने वाले, इन लड़कों को 10 से पंद्रह हज़ार रुपये में उसने नौकरी दिया। और उसके बाद ये जो राज गुप्ता का जो नाम मैं बार बार जिक्र करता हूँ अपनी कहानियों में, अपनी स्टोरीज़ में, राज गुप्ता सेक्टर सिक्स का रहने वाला है, गुब्बारा बेचने गुब्बारा बेचने काम करता था। तो राज गुप्ता का भी बड़ा इसमें इन्वॉल्वमेंट रहा है। राज गुप्ता वही शख्स है जो आईडी बांटने के लिए लोगों को काम देता था। और अब chhattisgarh के बता आसपास बताते हैं कि लगभग दस बहुत हज़ारों लड़के इस पूरे खेल में इन्वॉल्व हो चुके हैं। इसी बीच रवि उप्पल की मुलाकात होती है। रवि उप्पल सेक्टर टू का रहने वाला है और रवि उप्पल और सौरभ की दोस्ती हुई। जूस फैक्ट्री महादेव बुक को बढ़ाने के लिए दोनों ने प्लान किया और दोनों आगे बढ़ गए। दुबई से पूरा रैकेट ऑपरेट होने लगा। सौरभ चंद्राकर की शादी के बारे में आपको मालूम है, शादी के वीडियोस काफ़ी वायरल हुए थे जब सौरभ चंद्राकर ने लगभग 200 करोड़ रुपए खर्च किए थे। जैसे कि ईडी ने अपनी जांच में खुलासा किया था कि सौरभ चंद्राकर ने अपनी शादी में, जो दुबई में उसने शादी की थी, उस शादी में लगभग 200 करोड़ रुपए खर्च हुए थे। और जिस फरवरी में के आसपास इसमें शादी हुई थी। शादी समारोह में ऐप के प्रमोटर लगभग इसमें काफ़ी खर्च हुए थे और सौरभ चंद्राकर के जो रिश्तेदार थे वो नागपुर से यूएई जो है जेट, प्राइवेट जेट से पहुंचे थे। Bhilai, durg और धमतरी से भी कई लोग इस शादी समारोह में शामिल होने गए थे। और ये भी खबर है कि EOW उन लोगों की लिस्ट लेकर जांच कर रही है जो लोग इस शादी में गए थे, इस समारोह में गए थे, क्योंकि उस शादी में जाने वाले लोगों को बाकायदा महंगे गिफ्ट बांटे गए थे, आईफोन बांटने की भी चर्चा थी। अब शादी का वीडियो लीक हो चुका है, ईडी की जांच के दौरान ये सब सामने आया है और पुलिस मामले की जांच कर रही थी। उसके बाद ईडी इन्वॉल्व हुई, ईडी के बाद EOW, एसीबी और अब जो है CBI इस पूरे केस की जांच कर रही है। आने वाले समय में बड़े खुलासे हो सकते हैं, बड़े खुलासे क्या कुछ होंगे वो भी हम आपको लगातार अपडेट्स देते रहेंगे। आगे आप सुनिए इस विषय को लेकर डिप्टी सीएम विजय शर्मा क्या कुछ कह रहे हैं। आप चैनल के साथ बने रहिए। सबसे ज़्यादा वीडियोज़ हमने सौरभ चंद्राकर महादेव बुक को लेकर बनाए हैं, वो भी आप चाहे तो स्क्रॉल करके देख सकते हैं। जय हिंद, जय जोहार, जय chhattisgarh.
नहीं, मतलब आप खुद सोचें इस विषय पर कि जब सरकार की तरफ से अधिकृत बयान स्पष्ट रूप से इस बात की दे दी गई है कि ऐसी कोई बात ही नहीं है, तो अब उसी मुद्दे को लेकर के आप भारत बंद का आह्वान करें, लोगों को उद्वेलित करने की कोशिश करें, ये कहां तक सच है?
कौन कर रहा है षड्यंत्र?
जिनको अराजकता फैलानी है, स्थिरता जिनको पसंद नहीं है, जो अस्थिर करना चाहते हैं व्यवस्थाओं को, वही कर रहे हैं।
ये महादेव ऐप का मामला जो है CBI को सौंपने की बात आ रही है, ऐसा कुछ निर्णय लिया है क्या आप लोगों ने?
इस पर प्रक्रिया जारी है, प्रक्रिया जारी है, कुछ समय में निर्णय हो जाएगा।